पिछले कई दिनों से गैस stocks फोकस में है और उन गैस stocks में जिस स्टॉक को लेकर हमसे सबसे ज्यादा पूछा गया है वो है petronet LNG. इसके कमेंट मैंने पिछले कई वीडियोस के नीचे भी देखे और हमारे कई ग्रुप मेंबर्स ने भी इसके ऊपर चर्चा करने के लिए कहा, तो आज इसके वीडियो पे हम बात करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा, जो भी डिस्कशन हो उसे अपने एडवाइजर के साथ कंसल्ट करिए। अगर एडवाइजर है नहीं है तो इसे सीखने के पर्पज से लीजिए। हम किसी टाइप की बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं बताते, ना ही हमारी कोई बाय सेल बताने की कोई पेड सर्विस है, इस बात का ध्यान रखिए। हम सिर्फ चार्ट सिखाते हैं या फिर चार्ट आपके साथ शेयर करते हैं, इसके अलावा हमारी कोई सर्विस नहीं है, इस बात को विशेष ध्यान रखिए। चलिए बात करते हैं आज petronet LNG की। सबसे पहले देखिए कि यहां पर हुआ क्या है। एक्चुअली बीजेपी जो भारतीय जनता पार्टी है उनका मैनिफेस्टो आया, उस मैनिफेस्टो के बाद में गैस stocks जो है वो फोकस में आ गए। गैस stocks के फोकस में आने के बाद में यहां पर क्या होता है कि petronet LNG जैसी कंपनी, इधर हमें चार्ट पे भी एक बड़ा ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया अगर हम ध्यान से देखें, और हम जानेंगे कि ये स्टॉक पिछले कई समय से इन लेवल्स के ऊपर टिक नहीं पा रहा था, 280 से 300 इनके ऊपर टिक के वो ब्रेकआउट करता हुआ नजर आया, ये हमने देखा। यहां पर अगर कायदे से देखा जाए तो स्टॉक ने 2017-18 से कोई परफॉर्मेंस ही नहीं ली थी और अब 5-6 साल बाद, 6-7 साल बाद में स्टॉक परफॉर्मेंस लेने के लिए आया है, तो एक बज बन गया। तो गैस stocks में एक बज बना, petronet LNG के ऊपर क्वेश्चन है इसलिए इसका नंबर लगा है। दूसरे stocks को भी हम जल्दी से जल्दी कवर करने की कोशिश करेंगे। अब गैस स्टॉक को लेकर अगर आपको देखना है, सबसे पहले देखो कि ये जो इंडस्ट्री है गैस डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड इंडस्ट्री, क्या इसको लेकर गवर्नमेंट की पॉलिसी पॉजिटिव आ रही है? आंसर यस, ये इंडस्ट्री आगे फ्यूचर में ग्रो कर सकती है। क्या यहां पर petronet LNG उसमें कंट्रीब्यूट कर सकती है? आंसर is yes, यानी स्टॉक खुद कंट्रीब्यूट कर सकता है क्या? यस, बिल्कुल कर सकता है। अब चार्ट क्या बोल रहा है, यानी टेक्निकल लेवल क्या आ रहे हैं, तो चार्ट भी बुलिश नजर आ रहा है, यानी पैरामीटर्स के तौर पे देखा जाए तो चार्ट तो बुलिश है, लेकिन हम गलत भी हो सकते हैं। तो गलत होते हैं तो उसके लिए हमें अगर हम स्टॉप लॉस के साथ काम करना चाहें तो हमें डेफिनेटली स्टॉप लॉस रखना चाहिए, और स्टॉप लॉस नहीं रखते तो फिर हम लंबे टाइम दे सकते हैं, तो बिना स्टॉप लॉस लंबा टाइम भी देना चाहिए अपनी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। लेकिन petronet LNG को लेकर ये चीजें पॉजिटिव निकल के आई है, इनके ऊपर बात करेंगे और साथ में ये भी देखेंगे कि स्टॉक के लिए आज की डेट में सिचुएशन क्या हो सकती है। आपका भी किसी स्टॉक के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में बताइए। इस Channel पे उन्हीं stocks पे बात होती है जिन पे पब्लिक के क्वेश्चंस होते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगला वीडियो किस स्टॉक पे हो तो आप ही कमेंट करिए, आपके दिए हुए कमेंट से ही नेक्स्ट स्टॉक आएगा। अब petronet LNG को लेकर हमने ये चार्ट देखा कि यह निकल के आ रहा है कि स्टॉक ने इस टाइप से 6-7 साल बाद में एक मोमेंट लेना शुरू किया है। सबसे पहले देखते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल क्या बोलते हैं। petronet LNG बनी कैसे, क्या हुआ, सबसे पहले ये समझिए। petronet LNG को बनाया गया develop, design, construct, own, operate करने के लिए क्या एलएनजी के इंपोर्ट को प्लस रीगैसिफाई, रीगैसिफिकेशन टर्मिनल्स इंडिया के अंदर। अब ये किसने बनाई ये कंपनी? ये कंपनी 1998 में ज्वाइंट वेंचर बना किनके बीच में? GAIL, Indian Oil, Bharat Petroleum, ONGC. अब गेल को भी एक मेजर बेनिफिट मिलता है जब गैस stocks की बात आती है, इनके ऊपर कभी आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन इन चारों की 12.5% की होल्डिंग है ईच की, और टोटल 50% का होल्डिंग जो है वो इन चारों कंपनीज का हो जाता है। और मजे की बात सुनो, इसके petronet LNG के क्लाइंट कौन है? ये क्लाइंट भी यही लोग हैं, ये 90% तो यही क्लाइंट है इसके। तो ये जॉइंट वेंचर बना के इसको लाया गया, यानी गवर्नमेंट का गवर्नमेंट के पास ही आप ऐसा समझ सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर इस कंपनी के major player in LNG supply, ये हमें दिख रहा होगा एलएनजी के अंदर इसकी मेजर सप्लाई है। It owns and operate two regasification terminals at Dahej Gujarat और Kochi Kerala with combined capacity of 22.5 double M TPA. अब यहां पर देखिए कि एक्चुअली निकल के क्या आता है। It accounts for 33% of gas supplies, 33% of gas supplies in country and handles 75% of LNG import in India, यानी 33% मार्केट शेयर और LNG import 75% यही कंपनी करती है। रिवेन्यू कहां से आता है भाई? LNG से 95-96 और इसके अलावा रीगैसिफिकेशन से लगभग जो सर्विसेज होती है उनसे 3 से 5% का रिवेन्यू। मेजर क्लाइंट कौन है? अब मेजर क्लाइंट के लिए हम चलते हैं यहां पर, चलिए इसको देखिए। यहां पर गेल, IOCL यानी इंडियन ऑयल और BPCL तीनों मिलाकर 95% की रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करते हैं। तो आपके समझ आ गया होगा कि गवर्नमेंट का बिजनेस गवर्नमेंट के पास नई कंपनी बनाकर कर दिया है। अब इस कंपनी की मार्केट कैप को देखो, मार्केट कैप लगभग 45,000 करोड़ की है और बुक वैल्यू 110 रुपए है। स्टॉक अभी 300 के आसपास झूला झूल रहा है। पी जो है वो 12 के आसपास चल रही है, लेकिन अगर आप आरओसी और आरओई को देखेंगे तो ये पी काफी सस्ती नजर आती है और डेफिनेटली ये सस्ती है, लेकिन इसके कई रीजंस हो सकते हैं, वो हमें समझने होंगे। डिविडेंड कंपनी ठीक ठाक देती है, लगभग 2.5% के आसपास आपका डिविडेंड यील्ड भी निकल के आता है। प्रमोटर्स 50%, ये चारों वही है, गेल, IOCL और BPCL and यहां पर हमने देखा था ONGC, चार हो गए। और यहां पे debt to equity ratio company का नहीं है, कंपनी अच्छी है। अगर EPS देखा जाए तो लगभग आप करंट मार्केट प्राइस से देखेंगे तो लगभग 8% जो है वो EPS आपको मिल जाता है करंट मार्केट प्राइस से। मैं इस चीज को बड़ा देखता हूं। यहां पे देखिए प्रॉफिट की ग्रोथ कंपनी की ठीक ठाक रही है, कुछ खास नहीं है। फ्री कैश फ्लो कंपनी के पास अच्छा है, दैट इज गुड. यहां पे मार्केट कैप टू सेल्स जो है वो दिखाती है कि कंपनी जितनी सेल्स कर रही है उससे भी नीचे की मार्केट कैपिटल इसको मिली हुई है, तो ये अंडर वैल्यूएशन की निशानी जरूर होती है। यहाँ पे पीईजी रेशियो भी ठीक ठाक है। ये सारी चीज देखने के बाद अगर हम देखें कि इसका इंडस्ट्री पीई कितना है तो वो 17 के आसपास है, तो यानी कंपनी अपनी इंडस्ट्री के पीई से भी नीचे ट्रेड कर रही है। तो ये सारी चीजें अट्रैक्टिव तो बनाती है, लेकिन वाकई में क्या यहाँ पे कुछ हो सकता है उसकी चर्चा आगे करेंगे। यहां पे हमें पता चला फंडामेंटल ओके है। अगर हम पिछले कई क्वार्टर्स के फंडामेंटल देखें तो दिसंबर के फंडामेंटल्स में fourteen thousand seventy, seven hundred crore के आसपास की सेल्स है और यहां पर अगर प्रॉफिट देखा जाए तो लगभग 1200 करोड़ रुपए से ऊपर कंपनी ने प्रॉफिट पोस्ट किया है। अगर लास्ट ईयर इसी को कंपेयर किया जाए तो सेल्स टूटी है, आप देख सकते हो, और प्रॉफिट लगभग सेम है, कुछ ज्यादा फर्क नहीं है, सेल्स टूटी है। प्रॉफिट लगभग सेम आने का रीजन क्या, दैट इज ओपीएम 11% से 12% कर देना और सीधा वहां पे शेयर होल्डर की अर्निंग बढ़ जाती है। अगर पिछले कई क्वार्टर को देखेंगे तो स्टेबल है, यहाँ पे आपको पता चलेगा स्टेबल सी रही है इनकी जो क्वार्टरली सेल्स है पिछले कई क्वार्टर से स्टेबल है, कोई ऐसा नहीं डाउनग्रेड, कोई ऐसा नहीं बहुत बड़ी तेजी भी देखने को मिले, ऐसा भी नहीं है। तो गवर्नमेंट का अगर फोकस इस साइड है तो क्या उस वजह से तेजी बनी है या कंपनी के जो मार्च क्वार्टर के रिजल्ट आएंगे वो वाकई में बहुत अच्छे आने वाले हैं, नो वन नोज, लेकिन हम चार्ट पे पता करेंगे। आगे बात करिए, यहां समझिए ईयरली पी एंड एल को देखिए, अभी कंपनी जो है 52,000 करोड़ की सेल्स कर चुकी है लास्ट ट्रेलिंग 12 मंथ में, और अगर हम उससे पीछे के देखें मार्च 2023 के, तो लगभग 60,000 करोड़ की सेल्स हुई थी और उस वक्त प्रॉफिट था 3,300 करोड़ और अभी है 3,500 करोड़ से ऊपर। ईपीएस आपको दिख रहा होगा, पिछले कोई, कोई भी साल में आपको ईपीएस इतना अच्छा नजर नहीं आएगा जितना कि अभी आ रहा है 23 रुपीस के ऊपर का। तो दैट इज गुड साइन कि कंपनी अपने आप को ग्रो कर रही है, अच्छी चीज है। बट एक नेगेटिव पॉइंट क्या है, ध्यान से देखना। सेल्स की ग्रोथ देखो, कोई मेजर सेल्स की ग्रोथ यहां पे नजर नहीं आती कि कोई बहुत बड़ी सेल्स की ग्रोथ हो। यस, सेल्स की ग्रोथ है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो कोई बहुत बड़ी सेल्स की ग्रोथ यहां पे नजर नहीं आ रही है। आगे बात करते हैं, इसको समझिए शेयर होल्डिंग पैटर्न को। तो प्रमोटर्स इसके चार हैं जो साढ़े बारह परसेंट की होल्डिंग रखते हैं, 50% होल्डिंग उनके पास है। एफ आई I को देखा जाए तो उनके पास लगभग 26% की होल्डिंग है जो आपको दिख रहा होगा। और एफ I I की होल्डिंग पिछले दो सालों में कम हुई है, दो तीन साल में। और डी I I की जो कि 5% थी 2021 में, वो बढ़कर लगभग 11% हो गई। और डी I I लगातार यहां पर अपनी होल्डिंग बढ़ाते जा रहे हैं। बात कर लेते हैं पब्लिक की, तो पब्लिक की होल्डिंग आज से 2-3 साल पहले जितनी थी उससे कम हुई है और पिछले कई क्वार्टर में देखा जाए तो थोड़ी होल्डिंग पब्लिक की भी बढ़ती हुई नजर आई है। ये डाटा है, इनमें एक चीज क्या पता चली कि ये जो माल है जो कि हो गया लगभग 83%, सॉरी 87% के आसपास, ये वाला 87% के आसपास ये माल बिग प्लेयर्स के पास है और लगभग 12.5% का माल जो है वही पब्लिक के पास है। ये हमें ध्यान रखना होगा। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स भी ज्यादा नहीं है, ध्यान से देखिए 4.5 लाख है, यानी कि ये स्टॉक पॉपुलर नहीं हुआ है। पॉपुलर स्टॉक क्या होता है वो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में पॉपुलर stocks कैसे होते हैं। एग्जाम्पल के लिए एनएचपीसी, अगर आप उसके दिसंबर के और मार्च के डाटा देखेंगे शेयर होल्डर्स के, you will be surprise to know कि इतने शेयर होल्डर्स कैसे आ गए। आप देखेंगे, आपके लिए इसका वीडियो आएगा जल्दी से जल्दी, उस पर बात करेंगे। चलिए आगे समझिए, यहां पर इसके मार्केट शेयर को देखिए, पुराना डाटा है एलएनजी में 22% और यहां पर अगर आप देखें एलएनजी इंपोर्ट तो वो 69 आ रहा है, लेकिन ये पुराना डाटा है। आज की डेट में एलएनजी इंपोर्ट जो है इसका वो 75% से ऊपर का है और मार्केट शेयर लगभग 33% का है। अब ये पैसे कैसे ला रही है, 95% की जो sale of R N L G, ये आर एल एन जी लिखा हुआ है क्योंकि रीगैसिफिकेशन लिखा जाता है, लेकिन ये सेल है एक्चुअली। और अगर हम देखा जाए तो सर्विसेज से लगभग 3-4% की रेवेन्यू कंपनी लाती है। अगर हम ये समझना चाहें कि इसके क्लाइंट कौन-कौन है तो गेल देखिए सबसे बड़ा क्लाइंट है जो 50% से ज़्यादा रेवेन्यू देता है, आईओसीएल सेकंड नंबर, और उसके बाद में बीपीसीएल और अदर्स में आपकी रेवेन्यू डिवाइड होती है। अब बात करते हैं इसके चार्ट पे चर्चा कि एक्चुअली चार्ट क्या बोलता है, क्योंकि क्लियर पिक्चर वही निकल के आएगी। सो लेट्स डू चार्ट पे चर्चा। अब हमारे सामने है petronet LNG का मंथली चार्ट। सबसे पहले यहाँ पे समझिए, मंथली चार्ट पे एक मेजर जो सप्लाई जोन बना हुआ था लगभग 280 से 300 की रेंज, यहाँ पर कई सालों से सप्लाई जोन बनी हुई थी और इसके ऊपर स्टॉक नहीं जा पा रहा था। ध्यान से समझने की कोशिश करिए, यहाँ पर तीन महीने क्या हुआ है, स्ट्रगल हुआ है। इस स्ट्रगल को क्या बोलता हूं मैं, बीबीएफ। जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ होता है वैसे बीबीएफ होता है। बीबीएफ क्या होता है? बीबीएफ मीन बुल्स, बेयर्स और ये हो गया फाइट। बुल्स बेयर्स की फाइट होती है, ये होता है बीबीएफ। जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ बचपन में देखा था ना, वैसा होता है बीबीएफ। और उस बीबीएफ के बाद में कौन जीता? नो डाउट यहाँ पे बुल्स जीतते हुए नजर आ रहे हैं और बुल्स कह रहे हैं कि हम इसको तेजी में ले जाना चाहते हैं। मोमेंटम बुल के पक्ष में फिलहाल ज्यादा है, लेकिन ये रिमेंबर करिएगा कि फिलहाल मोमेंटम ज्यादा होना कभी भी गारंटी नहीं होती कि फ्यूचर में ऐसा रहेगा। तो इसलिए हमेशा एक स्टॉप लॉस या फिर एक इंपॉर्टेंट लेवल को प्लेयर्स यूज करते हैं, जो भी समझदार प्लेयर्स होते हैं स्टॉप लॉस के साथ काम करने वाले, और जिनका विजन लॉन्ग टर्म का होता है, 10 साल पुराना। जैसे समझिए किसी ने 2017 में यहाँ पे लिया तो अभी उसको रिटर्न कुछ है नहीं, कुछ खास रिटर्न नहीं है, बस उसको खुशी है कि उसने लॉन्ग टर्म रखा है और डिविडेंड कुछ उसको जरूर मिला होगा। तो अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है, जिसको जो अच्छा लगे वो वैसे कर सकता है। लेकिन ये सच्चाई है कि यहाँ पे एक चार्ट पे ब्रेकआउट है और लगभग मैं इसे सेवन ईयर का ब्रेकआउट कहूंगा। सेवन ईयर क्यों कहेंगे? क्योंकि 2017-18 से आप देखो रिटर्न्स नहीं है, सॉरी सिक्स टू सेवन ईयर्स कहेंगे, क्योंकि 2017-18 से यहाँ पे कोई रिटर्न फिलहाल नहीं नजर आ रहे हैं। तो अगर ये अब निकलता है, मोमेंटम पक्ष में है, इंडस्ट्री के पक्ष में है, स्टॉक के पक्ष में है, स्टॉक खुद गवर्नमेंट से रिलेटेड स्टॉक है, तो यहाँ पे कुछ होने की संभावना बढ़ जाती है। आइए, ये पता चला मंथली चार्ट पे ब्रेकआउट है। वीकली कन्वर्ट करके देखते हैं वीकली चार्ट क्या बोलता है, इसका ट्रेंड क्या है, वो भी हमें समझना होगा। सो अगर हम वीकली चार्ट को भी देखें, पहले हम जूम आउट करके देखेंगे, ये हमने देखा, और ये भी समझिए यहां पर स्टॉक ने बीच में एक जो करेक्शन दिखाया था दैट वाज अराउंड 40% और मोर देन दैट. ये देखिए 43% का ये बीच में एक करेक्शन हुआ था। ये करेक्शन था जब कोविड के आसपास स्टॉक था, यानी कोविड से पहले इसने एक चाल पकड़ने की सोची थी, बट वो चाल देखिए नीचे आई और 3 साल 4 साल वो चाल जो है वो डिले हो चुकी है। आपको ये चार्ट पे नजर आ रहा होगा। रिसेंट में अगर आप देखेंगे इसने एक मेजर डिमांड जोन जो है, जो कि यहाँ पे एक डिमांड जोन है, इसी के आसपास से यहाँ पे एक बाउंस लिया है और स्टॉक सीधा अपने प्रीवियस हाई को भी काट के ऊपर जा चुका है। तो ये परफेक्टली हम कह सकते हैं कि प्राइस एक्शन को रेस्पेक्ट करता है और यहाँ पे Support Resistance एंड चार्ट जो है वो अच्छे से काम कर रहे हैं। इस डाटा को देख के हमें इतना अनुमान लग जाता है। आगे बात करते हैं वीकली चार्ट के ट्रेंड के लिए, तो यहां इसको जूम करते हैं। लुक एट दिस, ये ट्रेंड बुलिश है, क्लियर क्लियर ट्रेंड हमें बुलिश नजर आ रहा है और हमें यहां पता चल रहा है कि स्टॉक ने मल्टीपल सपोर्ट इस प्राइस पे लिया है, दैट इज अराउंड 255 रुपीज। ये मल्टीपल सपोर्ट जोन है, ये हमें पता चलता है। जो भी नीचे से लेके बैठे होंगे और अगर वो राइड कर रहे होंगे, आई थिंक अगर वो बुल्स हैं और वो राइड कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से उनके लिए ट्रेलिंग एसएल आज की डेट में 255 होना चाहिए जो नीचे से बैठे हैं। बाकी अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है भैया, मैं तो अपना एक अनुमान बता रहा हूं आपको कि 255 के आसपास हो सकता है। और स्टॉक जो है वो उन बुल्स के लिए जिनसे मिस हो रखा है वो भी डेफिनेटली उसे बाय ऑन डिप टाइप की कैटेगरी में डाल के रख सकते हैं, ये भी हमें ध्यान रखना होगा। कन्वर्ट करते हैं इसको डेली चार्ट पे, सिचुएशन वहां क्या है वो भी हमें समझना बहुत जरूरी होता है। So this is the daily chart, और अगर हम इसको देखना चाहें डेली चार्ट पे भी आप देखेंगे एक अच्छा कंसोलिडेशन होता है, कंसोलिडेशन के बाद में स्टॉक ऊपर आता है और ऊपर आकर फिर से क्या हो रहा है, बीबीएफ हो रहा है। क्या हो रहा है अगेन यहाँ पे बीबीएफ हो रहा है, बट इस बीबीएफ का उतना रोल नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि मेजर जो है वो बुल्स यहाँ पे अपनी स्ट्रेंथ जो है वो प्रूव कर चुके हैं।
फिर भी यहां समझिए कि इन स्टॉक के लिए ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज अराउंड 255 रुपीस। इस लेवल को हमें नहीं भूलना। साथ में ध्यान रखिए ये जो ब्लू लाइन है ये इंपॉर्टेंट ईएमए लाइन है। अब इंपॉर्टेंट ईएमए लाइन भी उसी लेवल के आसपास आकर अपने झंडे गाड़ रही है। यहां पे ये समझना है 255 के नीचे स्टॉक का कल्याण होता हुआ नजर आ रहा है। ये चार्ट हमें ऐसा बोल रहा है, इस चार्ट को देख के इतना पता चला। आइए बात करते हैं वापस से वीकली और मंथली पे, देखते हैं कि किया क्या जा सकता है बिना टाइम गंवाए। यहां पे समझते हैं सबसे पहले मंथली चार्ट पे। पहले मंथली चार्ट कन्वर्ट करते हैं और इस डाटा को हम कर देते हैं टाटा, और यहाँ पे हम लगभग 255 के आसपास एक लाइन लगाते हैं और एक लाइन और लगाते हैं जो कि अराउंड होगी हमारे पास 190 के अप्रॉक्सीमेट। ये रही, ये 190 के अप्रॉक्सीमेट। तो देखिए इस चार्ट को देखने से ही पता चलता है कि यहां पर बुल्स जो होल्डिंग कर रहे हैं, इसको बुल्स जो होल्ड करके बैठे हैं वो डेफिनेटली 255 का ध्यान रख रहे होंगे। जस्ट सेकेंड, यहां पर हम लिख देते हैं 255, वो इसका ध्यान रख रहे होंगे जिनके पास होल्ड है। जो बुल्स जो कि फ्रेश लेना चाह रहे होंगे यहाँ पे, आई थिंक वो भी 255 के साथ इसको बाय ऑन डिप के लिए देख सकते हैं। यहाँ पर वो डेफिनेटली इसी स्ट्रेटेजी से जाएंगे, लेकिन हमें नहीं जाना है क्योंकि मैं आपको कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा। मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर कोई फ्रेश जा रहे होंगे जो स्मार्ट बुल्स हैं, जो हमसे भी ज़्यादा स्मार्ट है, तो शायद उनका 255 इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता है, ऐसा मेरा अनुमान है। तो हमें इसका ध्यान रखना होगा। अब यहां पर समझो ये लेवल हुआ शॉर्ट टर्म का। क्या लेवल हुआ? शॉर्ट टर्म का। अब अगर लॉन्ग टर्म के लेवल की बात करूं, जो कि करने का कोई औचित्य बनेगा नहीं इस कंपनी में, जब छह छह सात सात साल आठ आठ साल आप एक रेंज में रहते हो, उसके बाद ऊपर निकलते हो, तो मेरा अनुमान ये कहता है कि हमेशा फिर शॉर्ट टर्म का एक लेवल इंपॉर्टेंट लगाकर वहां पे राइड बनता है। लेकिन फिर भी कोई लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे लंबे वाले टाइम के लिए देख रहे होंगे तो उनके लिए तो डेफिनेटली वन नाइन्टी रुपीज ही इंपॉर्टेंट रहेगा। I don't think long term के लिए यहाँ पर ज़्यादा प्लेयर्स देखेंगे, बहुत कम लोग होंगे, बाकी जो फंसे होंगे वो उनकी अलग बात हो सकती है। 190 लॉन्ग टर्म का सपोर्ट है और 255 शॉर्ट टर्म का। अब अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है, हमें कुछ नहीं पता किसको क्या सूट होता है, ये हमें पता चला। कन्वर्ट करते हैं इसी चीज को अब वीकली चार्ट पे। यहां पर समझने की कोशिश करिए तो आपको दिखेगा कि जो 255 का लगभग लेवल आ रहा है, यहां पर देखिए ये लेवल पहले इसी लेवल के आसपास में आपके मेजर रेजिस्टेंसेस बने हुए थे, ये आपको दिख रहे होंगे, और फिर वही लेवल पे आपका एक डिमांड जोन क्रिएट हो जाता है। तो अगर इतने मल्टीपल सपोर्ट के बाद ये डिमांड जोन टूटेगा तो दैट मींस कुछ नेगेटिविटी तो वहां पे आएगी, ये हमें एक्सेप्ट करनी होगी। वापस कन्वर्ट करेंगे अब मंथली पे। आपके दिमाग में इसका वीकली और मंथली चार्ट मैं तो फीड करना चाहता हूं, अपनी तरफ से कोशिश यही है। अब ध्यान से देखिए, एक हल्का सपोर्ट इस स्टॉक के लिए और होगा, दैट इज अराउंड 275, ये होगा 275 के आसपास, रुपीस 275। ये एक छोटा सा सपोर्ट होगा, कोई बहुत बड़ा सपोर्ट नहीं है। कोई इसको ध्यान में रखना चाहे तो डेफिनेटली अपनी स्टडी इस सपोर्ट के लिए कर सकता है। ओवरऑल अगर मुझसे पूछा जाए आज की डेट में तो देखिए petronet LNG के लिए मैं अगेन रिमाइंड करा दूं, petronet LNG, तो देखो सेक्टर या इंडस्ट्री को आप देखेंगे तो बुलिश, मुझे व्यू बुलिश नजर आता है, ओके है। स्टॉक की बात करेंगे तो स्टॉक का भी व्यू बुलिश, चार्ट की बात करेंगे तो चार्ट भी बुलिश, यानी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, बढ़िया कंपनी, खराब नहीं है। अब खराब कब होगी, हम गलत भी हो सकते हैं, हो सकता है ये सारा डाटा धरा का धरा रह जाए, मेरे लिए गलत हो जाएगा 255 के नीचे। मैं मैं अगर इसमें पोजीशन बनाऊंगा तो 255 के नीचे मैं काट दूंगा। डिस्क्लोजर के तौर पे मेरे पास फिलहाल होल्डिंग में नहीं है और नियर फ्यूचर अभी मेरा लेने का कोई प्लान नहीं है, क्योंकि मेरे पास कैपिटल खाली नहीं है इस स्टॉक के लिए, गैस स्टॉक के लिए। ऑलरेडी मेरे पास दूसरे गैस stocks पड़े हैं, तो मैं सब जगह पैसे नहीं डाल सकता। तो एक लिमिट होती है भैया, भले ही चार्ट कितना ही बुलिश नजर आए, अगर मेरे पास दूसरा गैस स्टॉक पड़ा है जो कि जिसका नाम मैं आपको बता सकता हूं खुले मंच पे, गेल पड़ा है, काफी नीचे से पड़ा है, काफी अच्छी क्वांटिटी में है, तो अभी वो पड़ा है तो मैं एक और गैस स्टॉक में नहीं जा सकता। साथ में मैंने एक दो गैस स्टॉक और भी ले रखे हैं, तो ज़्यादा हम नहीं ले सकते। और कुछ और लेने का विचार भी है जो अच्छे वैल्यूएशन पे अभी नजर आ सकते हैं, अगर ये गवर्नमेंट इलेक्शन के बाद वापस आती है तो, तो मैं अब उसकी प्लानिंग करूंगा। यहां पर कोई देखना चाहे तो डेफिनेटली मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं कि 255 को आप अपने एडवाइजर के साथ कंसल्ट करो। मैंने फिलहाल नहीं लिया है, नियर फ्यूचर में शायद कोई मौका मिले, मेरे पास कैपिटल खाली हो तो मैं देख सकता हूं, फिलहाल मैंने नहीं लिया है, ध्यान रखिएगा। तो एक कंप्लीट एनालिसिस था पेट्रोनेट पे। आज की डेट में शॉर्ट टर्म के इस लेवल को ध्यान में रख के बाय ऑन डिप टाइप की स्ट्रेटेजी इस स्टॉक पे नजर आती है, लेकिन अपने एडवाइजर से कंसल्ट करो कि वाकई में लेना है या नहीं लेना, वो आपकी इच्छा। चार्ट बुलिश है और देखो मेरा जहां तक एक्सपीरियंस है कि स्टॉक जब six seven years six seven years एक रेंज में रेंज में बिताने के बाद ब्रेकआउट करते हैं तो आने वाले 12 टू 24 मंथ्स के लिए उनका व्यू बनता है क्लियर बुलिश। मैं तो साफ साफ लिख देता हूं, क्लियर बुलिश बनता है 12 से 24 महीने के लिए। अब वो किसी भी रीजन की वजह से बन सकता है और 12 से 24 महीने का मतलब ये नहीं कि हर महीने वो नए हाई बनाएगा, नहीं, यहाँ पे खड़ा हो जाएगा, फिर थोड़े टाइम बाद निकलेगा, फिर कुछ करेगा, फिर खड़ा हो जाएगा। वो इस तरीके से एक बुलिश मोमेंटम में जाते हैं। पर हम गलत भी हो सकते हैं, हम भगवान नहीं है, तो उसके लिए हमारे पास ये इंपॉर्टेंट लेवल होना चाहिए कि अगर इसके नीचे आएगा वी विल एक्सेप्ट कि चलो यहाँ पे हमारा एनालिसिस खत्म हो गया, जय सिया राम, जो होगी देखी जाएगी, दूसरा स्टॉक पकड़ो, सिंपल सी बात है। और शादी मोहब्बत करनी है, स्टॉक से 10-10 साल बैठना है तो दैट इज पर्सनल एक्सपीरियंस और रिक्वायरमेंट, वो उस पर डिपेंड करेगा। ये पेट्रोनेट के ऊपर एनालिसिस थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी है, कंप्लीट डाटा बताया है। अगर वीडियो अच्छा लगे दोस्तों के साथ शेयर करिए और ऐसी एनालिसिस सीखने के लिए वेव एनालिसिस में आइए। डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगी। वेव एनालिसिस ट्रेनिंग प्रोग्राम है वन टू वन, जहां एक समय में एक इंसान मेरे साथ सीखेगा और उसकी जानकारी के लिए आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। फीस रहती है 44,000, इस बात का आप विशेष ध्यान रखिए। अगर आप हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ज़ेरोधा एंजल या stocks में अकाउंट खुलाना होगा। आपको डिटेल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और सारी डिटेल जो है आप डिस्क्रिप्शन लेकर या फिर इस नंबर पर संपर्क करके भी हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। अकाउंट खुलाए बिना कनेक्ट होना है तो चैनल की डायमंड या एसटीपी मेंबरशिप लेके भी आप हमारे साथ कनेक्ट होना चाहें तो डेफिनेटली हो सकते हैं। वेव एनालिसिस के रिगार्डिंग किसी भी तरह से कुछ बात पूछनी हो और या फिर अगर आप डिस्काउंट क्लेम करना चाहते हो जो कि हमारा डिस्काउंट चलता है तो उसके लिए भी आपको इस नंबर पर संपर्क करना होगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।